नमस्कार साथियों, आपके सामने कक्षा ट्वेल्थ विषय केमिस्ट्री राजस्थान बोर्ड 2024 के लिए एल्कोहल फिलो फिनॉल व ईथर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और fill in the blank question लेकर आया हूँ। काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि सर इन प्रश्नों में हमारी सबसे ज़्यादा परेशानी होती है, जो बड़े क्वेश्चन होते हैं वो हम याद कर लेते हैं। तो क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। जो स्टूडेंट फर्स्ट वाइज चैनल पे आए हैं वो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले, प्लस इस वीडियो के लिंक को सभी साथियों तक शेयर करें। तो क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन के सामने है कि R M G X, R M G X की क्रिया किससे करवा रहे हो? एस सी एच ओ, जिसको आप क्या बोलते हो? फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड सूक्ष्म स्तर में तो प्रोडक्ट क्या बनता है? तो आप सभी जानते हो कि फॉर्मेल्डिहाइड जब गिन्यार अभिकर्म के साथ क्रिया करता है तो प्राथमिक एल्कोहल बनता है। कौन सा एल्कोहल बनता है? प्राथमिक एल्कोहल बनता है। तो यहाँ आर, तो इसका राइट आंसर आपको क्या हो जाएगा? A, R C H two O H बनेगा। इसके बाद अगला है कि एल्कोहल की अभिक्रिया, एल्कोहल की अभिक्रिया P C L five, alcohol की अभिक्रिया पी सी एल फाइव से कराने पर क्या बनता है? तो आप सभी जानते हो कि एल्कोहल की क्रिया पी सी एल फाइव से करवाओगे तो R O H plus P C L five, तो आपका R C L plus P O C L three plus S C L अर्थात एल्किल क्लोराइड अर्थात क्लोरो एल्केन बन जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्लोरो एल्केन बनेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। यहाँ ऑप्शन है बिल्कुल क्लोज में दिए जहाँ गलती होने की संभावना होती है। तो इस वीडियो के अंदर हम कक्षा ट्वेल्थ Board Exam 2024 के लिए जो चैप्टर आपका Alcohol Phenol Ether उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और फिल इन the blank वाले क्वेश्चन है, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर दे और अपने जितने भी साथी हैं उन सभी तक वीडियो का लिंक शेयर करें, क्योंकि आप जितना ज़्यादा इसको शेयर करते हो उतना हमें मोटिवेट मिलता है वीडियो बनाने के लिए। अगला निम्न में से प्रबल अम्ल है जो सभी में फिनोल है, और आप जानते हो कि अगर पैरा कंडीशन पे समूह जुड़ता है वो भी इलेक्ट्रॉन आकर्षित समूह तो अम्लता बढ़ती है। तो पैरा पर नाइट्रो, तो ये हो गया पैरा नाइट्रोफिनॉल। तो इन सभी में बात करें तो सबसे अधिक अम्ल कौन सा होगा आपका? पैरा नाइट्रोफिनॉल होता है। इसके बाद सैलिसिलिक अम्ल को सोडा लाइम, सैलिसिलिक अम्ल को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर क्या तो बेटा सैलिसिलिक अम्ल का मतलब होता है कि बेंजीन वलय होता है और इस बेंजीन वलय के ऊपर एक तरफ OH होगा और एक तरफ होगा सी डब्ल्यू एच, और जैसे आप इसको सोडा लाइम के साथ गर्म करोगे तो यहाँ से ये जो सी ओ टू है ये बाहर चली जाएगी, अर्थात ये जुड़ जाएगा, अर्थात यहाँ पर आपका जो उत्पाद है वो क्या बनेगा? फिनॉल बनता है। तो सैलिसिलिक अम्ल को सोडा लाइम के साथ जब हम गर्म करते हैं तो आपका क्या बनता है? फिनॉल बनता है। इसके बाद जो आपका अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि ईथर को, एल्यूमिना पर, ईथर को एल्यूमिना का फॉर्मूला क्या होता है? A L two O three. Ether को एल्यूमिना पर छह सौ तिरपन केल्विन ताप पर प्रभावित करने पर क्या बनता है? जैसे ईथर का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे हमने एग्जाम्पल ये ले लिया C S three C S two O C S two C S three, और इसको हमने क्या किया A L two O three alumina पर छह सौ तिरपन केल्विन पर इसको प्रभावित किया। तो बेटा क्या होता है, एक ओ यहाँ से, एक एच यहाँ से और एक एच यहाँ से, इसका मतलब आपका जो उत्पाद बनता है वो बनता है C S two double bond C S two, इसको आप क्या बोलते हो, एल्कीन। तो इस क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ए एल्कीन। इसके बाद अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एस्टरीकरण अभिक्रिया में सर्वाधिक क्रियाशील एल्कोहल होता है, तो वन डिग्री एल्कोहल सबसे अधिक क्रियाशील होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए। इसके बाद अगले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वायु में खुला छोड़ने पर, वायु में खुला छोड़ने पर फिनोल का रंग गुलाबी हो जाता है। वायु में खुला छोड़ने पर फिनोल का रंग गुलाबी हो जाता है क्योंकि पैराबेंजोक्विनोन बनने के कारण, किसके कारण बनने के कारण, पैराबेंजोक्विनोन बनने के कारण। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा आपका, ए। अगला, एल्कोहल सोडियम के साथ क्रिया, एल सॉरी सोडियम है वो एल्कोहल के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस देता है? तो आप सभी जानते हो कि जब एल्कोहल की क्रिया आप सोडियम के साथ कराओगे तो यहाँ पर आपका सोडियम एल्कोक्साइड बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। तो हाइड्रोजन गैस राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि सीरे के किण्वन से शर्करा से ग्लूकोज व फ्रक्टोज बनाने में प्रयुक्त एंजाइम है। तो देखो सीधी सी बात है कि शर्करा की बात करते हो या सुक्रोज लेते हैं सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, और इसको हम इन्वर्टेज एंजाइम द्वारा, इन्वर्टेज एंजाइम द्वारा ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में परिवर्तित करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इन्वर्टेज एंजाइम। अब अगर ये जो ग्लूकोज बना है C six H twelve O six, इसको कौन सा एंजाइम, जाइमेज एंजाइम, ये जो आपके यहाँ लिखा है जाइमेज एंजाइम है, इसको एथिल एल्कोहल में परिवर्तित कर देता है। किसमें, एथिल एल्कोहल में परिवर्तित कर देता है। तो याद होना चाहिए जो इन्वर्टेज एंजाइम है, ये जो इन्वर्टेज एंजाइम है वो तो सुक्रोज को ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में परिवर्तित करता है, और जो जाइमेज एंजाइम है वो ग्लूकोज को, किसको, ग्लूकोज को आपके ethyl alcohol C two H five O H में परिवर्तित कर देता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किसी एल्कोहल से क्लोरो एल्केन, जो क्लोरो एल्केन का मतलब होता है आपका एल्किल क्लोराइड, एल्किल क्लोराइड। तो किस एल्कोहल से क्लोरो एल्किल बनाने के लिए उपयुक्त अभिकर्मक PCl3 तो आपने पढ़ा कि एल्कोहल से अगर आपको एल्किल क्लोराइड बनाना है तो हमने वहाँ डार्जन अभिक्रिया पढ़ी थी। कौन सी अभिक्रिया? डार्जन अभिक्रिया। और डार्जन अभिक्रिया में आपने किसका प्रयोग किया था? Thionyl chloride SOCl2 को। तो ये थोड़ा मिसप्रिंटिंग है, SOCl2, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। फिर क्यूमीन से फिनोल प्राप्त करने की अभिक्रिया में उत्पाद अर्थात सह उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होता है? तो आप सभी जानते हो कि वो क्यूमीन का वायु में ऑक्सीकरण किया, फिर आपको फिनोल के साथ क्या प्राप्त हुआ? एसीटोन, और ये दोनों शुद्ध अवस्था में प्राप्त होते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है C S three O C S three C S three C S two O H C S three C S two C S three के क्वथनांकों का बढ़ता क्रम लिखिए। तो देखो सबसे अधिक क्वथनांक किसका होगा? एल्कोहल का, उससे कम ईथर का और सबसे कम हाइड्रोकार्बन का। तो सबसे अधिक एल्कोहल कहाँ है इसमें? बढ़ता हुआ क्रम लिखना है तो सबसे अधिक होगा आपका एल्कोहल का और उससे कम होगा आपका, तो अगर इनमें देखें तो मिस प्रिंटिंग के वजह से आंसर ये होगा, लेकिन इसके अकॉर्डिंग अगर आप इसको आंसर करोगे तो यहाँ ये क्रम है वो आपका क्या हो जाएगा? घटता हुआ क्रम। कौन से क्रम की बात कर ली हमने? ये आंसर क्या हो जाएगा आपका? घटता हुआ क्रम। ठीक है, थोड़ी मिस प्रिंटिंग है। अगला, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया में फिनोल का OH समूह, आप सभी जानते हो जो फिनोल का OH समूह होता है वो ऑर्थो व पैरा निर्देशी होता है। तो इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया में फिनोल का OH समूह ऑर्थो व पैरा निर्देशी होता है। इसके बाद फिनोल की यशद रज के साथ अभिक्रिया से बनता है, काफी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो फिनोल की यशद रज के साथ अभिक्रिया से बनता है तो क्या बनता है आपका? बेंजीन बनता है। क्या बनता है? बेंजीन बनता है। तो ये तो थे आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और काफी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है इसके अंदर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला जो क्वेश्चन आपके सामने है यहाँ पे, जिसके बारे में बात करने वाले हैं कि क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। देखो अब बात करें यहाँ पे, हाँ, निम्न में से कौन सा एल्कोहल अधिक अम्लीय है? <coughs> देखना कि ये जो एल्कोहल होता है इस एल्कोहल से पर एल्किल समूह की संख्या जितनी बढ़ेगी अम्लता उतनी घटती जाती है। तो जितना कम कार्बन होगा वो उतना अधिक एल्कोहल होगा। तो इसका मतलब सबसे कम कार्बन यही है मेथिल एल्कोहल। तो इन सब में सबसे अधिक अम्ल कौन सा होगा? मिथिल एल्कोहल। और कार्बन की संख्या बढ़ेगी तो अम्लता घटेगी। अगला, सैलिसिलिक अम्ल के एस्टिल एसिटिलीकरण से बना यौगिक है। सैलिसिलिक अम्ल के एसिटिलीकरण से बना यौगिक है तो क्या बनता है इसका आपका? एस्पिरिन बनता है, जो एक दर्द निवारक औषधि। अगला कंपाउंड इसमें बड़ा काफी इंपॉर्टेंट है कि एथिल मैग्नीशियम क्लोराइड की अभिक्रिया आपने एसिटल्डिहाइड से कराई है। तो देखो अगर आपको याद हो तो अगर फॉर्मेल्डिहाइड फॉर्मेल्डिहाइड अगर क्रिया करेगा तो कौन सा एल्कोहल बनेगा? प्राथमिक एल्कोहल। और ये कौन सा एल्डिहाइड है आपका? एसिटेल्डिहाइड। अगर एसिटेल्डिहाइड ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ क्रिया करता है तो आपको द्वितीयक एल्कोहल अर्थात सेकेंडरी एल्कोहल प्राप्त होता है। अब द्वितीयक एल्कोहल बनेगा तो ये प्राथमिक एल्कोहल तो ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। अब देखो कार्बन काउंट करो, दो कार्बन यहाँ है, द्वितीयक एल्कोहल है तो ये इससे जुड़ेगा OH, तो ब्यूटेन टू ओल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ब्यूटेन टू ओल। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ब्यूटेन टू ओल हो जाएगा। इसके बाद बेटा चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एथेनॉल को सांद्र H two S O four के साथ चार सौ तिरालीस केल्विन पर गर्म करते हैं तो आप सभी को हो जाता है कि जल का अणु निकलता है और एल्किन बनती है। एल्किन का मतलब यहाँ क्या बन जाएगी आपकी? एथेन का निर्माण हो जाएगा। अगला, तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम बताइए। तृतीयक एल, ब्यूटिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम, तो स्ट्रक्चर चाहो तो आप यहाँ बना सकते हो C S three C S three C S three O H. तो ये दो, ये श्रृंखला हो जाएगी मुख्य। तो टू मेथिल प्रोपेन, दो वन टू थ्री, तो टू मेथिल है तो टू मेथिल एक दो तीन कार्बन तो प्रोपेन टू ओल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा two methyl propane two ol. अगला, एनिसोल की तीन सौ तिहत्तर केल्विन एच I के साथ अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है। तो बड़ा एनिसोल का मतलब क्या होता है? बेंजीन वलय के ऊपर आपका जुड़ा होता है ओ सी एस थ्री और उसकी क्रिया आपने हाइड्रोजन आयोडाइड से करवाई। उसकी क्रिया आपने किससे करवाई? हाइड्रोजन आयोडाइड से। तो देखो यहाँ से एच और यहाँ से ये, तो ये तो बन जाएगा फिनोल और ये बन फिनोल बेंजीन वलय के ऊपर ओ एच, ये तो बन गया फिनोल प्लस एक C S three I methyl iodide. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बै C S three I plus C six H five O H. अगला बात करें, वन डिग्री टू डिग्री व थ्री डिग्री एल्कोहल में विभेद किया जा सकता है, तो आप सभी जानते हो किसके द्वारा? लुकास परीक्षण के द्वारा विभेद किया जा सकता है। अगला, फिनोल व कार्बोक्सिलिक अम्ल के विभेदीकरण में प्रयुक्त होता है, तो आप सभी ने पढ़ा था sodium bicarbonate, sodium bicarbonate. Phenol व कार्बोक्सिलिक अम्ल के विभेदीकरण में हम किसका प्रयोग करते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है वो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ बुदबुदा के साथ सी ओ टू गैस देता है, जबकि फिनोल की अभिक्रिया नहीं देता है। इसके बाद चलते बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि C S three C H double bond C H two से C S three C H two C H two O H में परिवर्तन करने के लिए, अब सीधी सी बात है कि यहाँ पर इसका हम <coughs> आपको ओ एच है वो एक नंबर पर जोड़ना है, अगर इसके साथ अभिक्रिया कराओगे तो ये ओ एच है वो दो नंबर एल्किन का अम्ल उत्प्रेरित जल वियोजन होगा, जहां ओ एच दो नंबर पर जुड़ेगा। हमें एक पर जोड़ना तो इस यहाँ पर डाई हाइड्रोबोरेन ऑक्सीकरण अभिक्रिया सबसे बेस्ट होगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B two S six plus क्षारीय एच टू ओ टू। अगला, द्वितीयक एल्कोहल कॉपर के साथ पाँच सौ पिचहत्तर केल्विन, वैसे पाँच सौ तिहत्तर होता ही है, पाँच सौ तिहत्तर केल्विन पर विहाइड्रोजनीकरण से बनता है। देखो अगर द्वितीयक एल्कोहल लिया है तो उससे आपको क्या प्राप्त होगा, कीटोन। और अगर आपने प्राथमिक एल्कोहल लिया होता, प्राथमिक एल्कोहल, तो वहां से आपका एल्डिहाइड बनता। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, कीटोन। अगला, निम्न में से कौन सा एच सी एल व Z N C L two के प्रति अधिक क्रियाशील होता है? तो बेटा थ्री डिग्री सबसे अधिक क्रियाशील होगा, तो इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला, फिनोल तनु एच एन ओ थ्री के साथ क्रिया करके क्या देता है? अगर तनु के साथ कराओगे तो ऑर्थो व पैरा, ऑर्थो व पैरा नाइट्रोफिनॉल, लेकिन सांद्र लेते तो क्या बनता आपका, पिक्रिक अम्ल बनता। अगला क्वेश्चन है, एन ए ओ एच की उपस्थिति में फिनोल की C S C L three chloroform के साथ अभिक्रिया से ऑर्थोहाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड बनता है। जो ऑर्थोहाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड को आप क्या बोलते हो, सैलिसैल्डिहाइड, सैली सेल डी सैलिसैल्डिहाइड बनता है। इस अभिक्रिया को आप किस नाम से जानते हो, रायमन टीमान अभिक्रिया। इसका मतलब क्या हुआ, बेंजीन वाले पर यहाँ तो आपका ओ एच है और यहाँ पर आपका सी एच ओ होता है। अगला, C H three C H two O, C H three C H two O H को C H three C H O में परिवर्तित किया जा सकता है। तो बेटा देखो यहाँ एल्कोहल का हम विहाइड्रोजनीकरण करेंगे तो इसके लिए सबसे बेस्ट आप लेते हैं पी सी सी, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट। तो राइट आंसर क्या होगा, सी, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट पीसीसी। इसकी सहायता से एल्कोहल को आसानी से हम एल्डिहाइड में परिवर्तित कर सकते हैं। अगला, फिनोल की बी are to bromine जल है के साथ अभिक्रिया करेंगे तो तीनों कंडीशन पे जुड़ेगा तो टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनोल बनाएगा, टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनोल का निर्माण होता है। इसके बाद बेटा चलते हैं, ये तो थे बेटा आपकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। अब इसके बाद हम लेते हैं फिल इन द ब्लैंक. इसमें जो, जो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, अगर आपको इनके आंसर आते हैं तो आप कमेंट्स में जरूर बताने का प्रयास करें। रिक्त स्थान के प्रति सौ प्रतिशत शुद्ध एल्कोहल है, सौ प्रतिशत जो शुद्ध एल्कोहल होता है उसको आप क्या कहते हो, परिशुद्ध एल्कोहल, परिशुद्ध एल्कोहल। 100% शुद्ध एल्कोहल को हम परिशुद्ध एल्कोहल के नाम से जानते हैं। क्यूमीन का वायवीय ऑक्सीकरण, क्यूमीन का वायवीय ऑक्सीकरण पश्चात जल अपघटन करने पर, क्यूमीन का वायवीय ऑक्सीकरण पश्चात जल अपघटन करने पर आपको फिनॉल प्राप्त होता है। फिनॉल के साथ और क्या प्राप्त होता है? एसीटोन। मुख्य उत्पाद क्या होता है? फिनॉल और साथ में एसीटोन प्राप्त होता है। एल्कोहल जल की अपेक्षा, एल्कोहल जल की अपेक्षा क्या होता है? कम अम्लीय होता है। एल्कोहल जल की अपेक्षा कम अम्लीय होता है। अगला को लुकास अभिकर्मक कहते हैं। किसको आप सभी जानते हो? सांद्र HCl plus निर्जल ZnCl2 के मिश्रण को आप सांद्र HCl plus निर्जल ZnCl2 के मिश्रण को आप क्या बोलते हैं? लुकास अभिकर्मक कहते हैं। अगला रायमन टीमान अभिक्रिया में, रायमन टीमान अभिक्रिया में मध्यवर्ती के रूप में बनता है, तो याद कर लेना डाइक्लोरोकार्बिन बनती है। क्या बनती है? डाई क्लोरोकार्बिन बनती है। ऑर्थो व पैरानाइट्रोफिनॉल को कौन सी विधि थी? भापीय आसवन विधि। कौन सी? ऑर्थो व पैरानाइट्रोफिनॉल को भापीय आसवन विधि। तो आपको इन क्वेश्चनों की सहायता से आइडिया लग रहा होगा कि इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो आप किस प्रकार से इनको कर पाओगे। अगला, सोडियम फिनोक्साइड को CO2 के साथ 400 केल्विन टेम्परेचर पर 4 से 7 एटीएम दाब पर अभिक्रिया द्वारा, ये कौन सी अभिक्रिया हुई? कोल्बे अभिक्रिया। तो क्या मतलब सैलिसिलिक अम्ल बनता है कि अभिक्रिया द्वारा सैलिसिलिक अम्ल बनता है, सैलिसिलिक अम्ल बनता है। इसके बाद अगर हम बात करें बेंजीन वन थ्री डाई ओल को रिसोर्सिनोल बोलते हैं। बेटा क्या बोलते हैं? Resorcinol. Benzene one three diol को रिसोर्सिनोल बोलते हैं। इसकी जब स्ट्रक्चर बनाते हो तो इस प्रकार बनेंगे, एक ओ एच इस कंडीशन पर और एक ये, तो ये one three benzene one three diol क्या बोलते हैं इसको? रिसोर्सिनोल। अगला कि एथेनॉल, एथेनॉल सांद्र H two S O four के साथ, एथेनॉल सांद्र H two S O four के साथ चार सौ तैंतालीस केल्विन पर अभिक्रिया द्वारा, देखो एथेनॉल को सांद्र H two S O four के साथ गर्म करोगे तो वहां पर क्या अभिक्रिया होगी? निर्जलीकरण, जल का अणु बाहर निकल जाएगा, तो क्या बन जाएगा? C H two double bond C H two, जिसको आप क्या बोलते हो? एथिन। तो एथिन मुख्य उत्पाद बनता है। फिनोल में ओ एच समूह है, फिनोल में ओ एच समूह क्या होता है? ऑर्थो व पैरा निर्देशी समूह होता है, ऑर्थो व पैरा निर्देशी समूह होता है। तो फिनोल में जो ओ एच समूह होता है वो ऑर्थो व पैरा निर्देशी समूह होता है। अगला कीटोन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ अपचयन द्वारा बनाता है। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसकी चर्चा की थी, तो जल्दी से आप इसका आंसर कमेंट से बताइए कि लिथि कीटोन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ अपचयन करो तो कीटोन का अपचयन होता है तो आपको क्या प्राप्त होगा? द्वितीयक एल्कोहल। अगर एल्डिहाइड का अपचयन होगा तो आपको प्राथमिक एल्कोहल प्राप्त होगा। अगला वाइनिलिक एल्कोहल में OH समूह, देखो वाइनिलिक एल्कोहल का मतलब होगा C H two double bond C H two C H, इसको आप ऐसे लिखेंगे C H two double bond C H और यहाँ पर ओ एच। तो ओ एच जिस कार्बन पे जुड़ा है उसमें संकरण क्या होगा? एस पी टू। क्या होगा? S P two. Catechol का आईयूपीएसी नाम लिखिए। अगला क्वेश्चन है कैटेकोल का आईयूपीएसी नाम लिखिए, तो बेटा इसके स्ट्रक्चर याद होनी चाहिए। इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है? बेंजीन वाले एक ओ एच मतलब दोनों ऑर्थो वाली कंडीशन पे होते हैं, तो इसको हम कैटेकोल बोलते हैं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? बेंजीन वन टू डाइओल। नाम क्या हो जाएगा? Benzene one two diol, benzene one two diol इसका नाम हो जाएगा। अगला, एल्कीन पर तनु अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में जल का योग करने पर, देखो एल्कीन पर जल का योग करेंगे तो एल्कोहल बन जाएगा, तो एल्कीन पर तनु अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में जल का योग कराने पर, जल का योग कराने पर क्या बनेगा? तो एल्कोहल बनेगा। क्या बनेगा? एल्कोहल। बड़ा ये सब क्वेश्चन हम डिटेल से समझ सकते हैं, लेकिन अपने पास अभी इतना टाइम नहीं है। बेंजीन डाई एजोनियम लवण के जल अपघटन से, बेंजीन डाई एजोनियम लवण के जल अपघटन से क्या बनता है? आपका फिनोल बनता है। क्या बनता है? फिनोल बनता है। अगला टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल को आप सभी जानते हो, क्या बोलते हैं हम? पिक्रिक अम्ल। टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल को हम क्या बोलते हैं? पिक्रिक अम्ल बोलते हैं। अगला फिनोल को यशद रस के साथ गर्म करने पर, ये लाइन तो सब बच्चों ने रट ली होगी, फिनोल को यशद रस के साथ गर्म करते हैं तो क्या बनता है आपका? बेंजीन बनती है। परिशोधित स्प्रिट में 95.5 प्रतिशत एथेनॉल, बाकी का बच गया तो पानी, तो 4.5 प्रतिशत उसमें क्या मिला होता है? पानी मिला होता है। अगला बड़ा ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और तो वह पैरानाइट्रोफिनॉल में कम वाष्पशील होता है, तो आपका पैरानाइट्रोफिनॉल कम वाष्पशील होता है। अब क्वेश्चन आता है कि इस, ये कम वाष्पशील क्यों होता है, तो वो बड़े वाले क्वेश्चन जब हम पढ़ेंगे तब बात करेंगे। ऑर्थो व पैरानाइट्रोफिनॉल में ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है वो आपका कम वाष्पशील होता है। तो इस प्रकार से इस वीडियो के अंदर हमने जो Alcohol Phenol ईथर है, देखो ये जो सभी चैप्टर है इन सभी से आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और फिल इन the blank वाले क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो थोड़ी अगर आप इनकी प्रैक्टिस कर लोगे तो एग्जाम में काफ़ी अच्छा कर पाओगे। प्लस आपका जो पूरा चैप्टर ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो हमने यहाँ पर बनाए हैं वो आपके पूरे चैप्टर को कवर किया गया है, प्लस जित पूरे चैप्टर को कवर किया गया तो इनसे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है और जिन विद्यार्थियों को क्वेश्चन आते हैं वो तुरंत उनका आंसर दे पाते हैं। तो इसके बाद फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट इसी प्रकार का एक टॉपिक लेकर।